हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से लर्न एंड फन इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर। और बच्चों मेरा नाम है अक्षय और मैं आज आपको पढ़ाने वाला हूं arithmetic progression. जी हां, आप लोग के लगातार कमेंट्स आ रहे थे कि सर क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बाद arithmetic progression करवाना, तो मैंने कहा ठीक है भाई, सीक्वेंस में हम चल रहे हैं तो सीक्वेंस में नेक्स्ट चैप्टर आपका arithmetic progression ही आता है। ठीक है बच्चों, और ये तो हो गया ठीक है भाई कि टर्म टू के सिलेबस में आना है। सेकंड कि भाई टर्म टू के एग्जाम में जो सैंपल पेपर CBSE ने लॉन्च करे थे उसमें देखा गया कि सेवन मार्क्स का बच्चों ये आपके एग्जाम में सिक्स टू सेवन मार्क्स का यहां से आपके एग्जाम में मतलब कि सैंपल पेपर में दिया गया। तो सैंपल पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये चैप्टर इसके वेटेज भी आपका सिक्स से सेवन मार्क्स का है। यहां से केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन और एक शॉर्ट आंसर यानी कि टू मार्क्स क्वेश्चन यहां से आपका पूछा गया। तो टोटली अगर सैंपल पेपर के लिए एग्जैक्टली मैं बताऊं तो सिक्स मार्क्स का सैंपल पेपर में पूछा गया था। तो मतलब कि चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है और सिक्स मार्क्स का वेटेज हम मिनिमम मान करके चल सकते हैं कि इस चैप्टर से हमें मिलने वाला है। ठीक है बच्चों, उसके अलावा ये चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी है कि भाई टेंथ के बाद जब आप इलेवेंथ में मूव करते हैं वहां पर भी ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट यूज में आता है। ठीक है, तो सारे बच्चे जल्दी से रेडी हो जाइए, स्टार्ट करते हैं हम अपनी क्लास को। ठीक है, और किसी भी बच्चे को कहीं पर कोई भी प्रॉब्लम आएगी आप कमेंट बॉक्स में लास्ट वीडियो के एंड में कमेंट बॉक्स में जाकर के अपने डाउट्स को जरूर पूछिएगा। ठीक है, मैं कोशिश करूंगा कि वन बाय वन जो भी डाउट्स आपके क्लियर कर सके वो सभी डाउट्स आपके क्लियर करेंगे, नहीं तो आने वाले लेक्चर्स में उन चीजों को भी हम आपका कंसीडर करेंगे। तो ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं क्लास को। तो सबसे पहले समझते हैं कि इस चैप्टर में कौन कौन से टॉपिक है जो हमें पढ़ने होते हैं। ठीक है, first thing, what is an AP, arithmetic progression क्या होता है, समझ रहे हो? सबसे पहले ये है क्या, किस किस बला का नाम है arithmetic progression, बला है भी कि नहीं है, कि बहुत सिंपल चीज है, उसके बारे में देखेंगे। उसके बाद nth term and general term of an AP, कोई arithmetic progression का जनरल टर्म nth term पर बेस्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो ये आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन यहां से बहुत पूछा जाता है। उसके बाद सम टू एन टर्म्स, जिसके पीछे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी भी है, ठीक है बच्चों, और वो स्टोरी भी आज आपको इस लेक्चर में बताने वाला हूं। ठीक है, तो ये लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। तो अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से सब्सक्राइब कर लें ताकि हर क्लास की नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिल पाए। ठीक है बच्चों, और वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। स्टार्ट करते हैं हम अपनी क्लास को। चलिए बच्चों, तो ये तो टॉपिक मैंने आपको बताई दी। अब अगर बच्चों मैं बात करूं सबसे पहले कि डेली लाइफ में डेली लाइफ में हम अपने आसपास में ढेर सारे पैटर्न ऑब्जर्व करते हैं, है ना। हम ऑब्जेक्ट को, कोई भी चीजों को देखते हैं, हम उसमें कुछ ना कुछ पैटर्न ढूंढने की कोशिश कर रहे होते हैं। यार ये बिल्कुल मिलता जुलता लग रहा है, ये इसके बाद ये ऐसा लग रहा है, इसमें इस तरीके से कुछ बन रहा है। पैटर्न आप देखते हो ना, एग्जाम्पल से समझो, जैसे कि यहां पर आपने एक पैटर्न को देखा, यहां पर वन पीस देखा, फिर टू पीस देखा, फिर थ्री पीस देखा। आपके माइंड में अपने आप अब आ गया होगा कि अगर मैं इसके आगे एक और फिगर ड्रॉ करता हूं तो किस टाइप का होगा। यहां पे वन शेप था, फिर टू, फिर थ्री, तो नेक्स्ट में हम फोर पर मूव कर जाएंगे। सिमिलरली अगर आप यहां पर देखो, ये वन डॉट आपको दिख रहा है, देन यहां पर फाइव, इस तरीके से आप यहां पर भी ऑब्जर्व कर पा रहे हो। नेक्स्ट टाइम पर आप इसका अपने आप एक पैटर्न ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। तो ये सभी क्या है, यहां पर हम अपने आप कोई ना कोई पैटर्न आइडेंटिफाई कर रहे हैं। ये हमारा बेसिक नेचर है कि जब भी हम चीजों को देखते हैं ना तो हम कुछ ना कुछ उसमें लिंक जोड़ते हैं। अच्छा ये ऐसा हो रहा है, इसके बाद ये हो रहा है, इसका मतलब नेक्स्ट में कुछ आएगा, है ना। तो मतलब कि हम ऑब्जर्व करके ये देखने की कोशिश करते हैं कि अच्छा बताओ इसके बाद क्या आएगा, what will be the next, है ना। जैसे कि यहां पर आपने देखा one step, one block, then second block, two blocks, then three blocks, four blocks, five blocks. Definitely अगर आपसे पूछा जाए कि भाई इसके बाद नेक्स्ट में क्या रखोगे, तो आप क्या करोगे, पैटर्न को ऑब्जर्व करोगे और बोलोगे यहां पर नेक्स्ट में आपके पास यहां पर फोर है तो नेक्स्ट में सिक्स, आप यहां पर कितने फाइव है तो नेक्स्ट में आप सिक्स ब्लॉक रख दोगे, ठीक है। तो मतलब कि यहां पर भी आपने क्या किया, एक पैटर्न ढूंढने की कोशिश करी, ठीक है। और अगर आपको याद हो, आप अपने स्कूल्स में स्कूल्स में जब आप जाते थे तो स्कूल्स में जब प्रेयर होती थी तो आपके टीचर्स जो आते थे वो क्या बोलते थे कि भाई जितने भी बच्चे, सारे बच्चे एक लाइन से खड़े हो जाओ, है ना। और जब आप लाइन में खड़े होते थे, याद करो, तो वहां पर भी वो कहते थे ना सभी बच्चे एक ऑर्डर में खड़े हो जाओ, एक सीक्वेंस में खड़े हो जाइए, और आप अपने अकॉर्डिंग ही अब खुद से कोशिश करके जो सबसे कम हाइट का बच्चा होता था वो सबसे पहले आगे जाकर के खड़ा हो जाता था, फिर उससे बड़ी हाइट वाला, फिर उससे बड़ी हाइट वाला, देन उससे ऊंची हाइट, फिर उससे बड़ी हाइट, और इसके बाद फिर सबसे बड़ी हाइट, ठीक है। अपने आप इस ऑर्डर में खड़े होते थे। जो नहीं खड़ा होता था उसको क्या पड़ती थी, छड़ी, कि भाई तुम कहां बैठे हुए हो, तुम्हें नहीं दिख रही, तुम्हारे आगे वाले की हाइट तुमसे ज्यादा है, तुम आगे जाकर के खड़े हो जाओ। तो वहां पर भी हम क्या देख रहे हैं कि वहां पर भी हम एक सीक्वेंस एक फील कर पा रहे हैं। और ऑटोमेटिक जब आप लाइन में लगते थे तो आप देखते थे कि मेरे आगे वाले की हाइट मुझसे ज्यादा है कि कम है, कम है तो आप उसके पीछे आते थे, ज्यादा है तो उसके आप आगे चले जाते थे। यही ऑर्डर आप वहां भी फॉलो कर रहे थे, वहां भी आप एक पैटर्न फॉलो कर रहे थे। तो मतलब अगर मैं बात करूं जो सीक्वेंस है, ये जो वर्ड आप अपनी लाइफ में सुनते हो सीक्वेंस, है ना, या फिर बोले प्रोग्रेशन, ये आपको हेल्प करता है ये समझने के लिए कि भाई नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, समझे कि what will be the next, next क्या आएगा, अगला क्या आएगा, है ना। तो ये जो चीजें हैं बच्चों, यही आपका कहलाती है सीक्वेंस, है ना। इसी को हम सीक्वेंस, मतलब ये एक तरीके से प्रोग्रेशन है, है ना। ऐसे ढेर सारे आप एग्जाम्पल्स देख पाते हैं। Progression, what will be the next, अगर आप बता पा रहे हो तो क्या है एक प्रोग्रेशन, कि आप आगे का कुछ बता पाओ, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम अपनी डेली लाइफ में देखते भी आ रहे हैं, है ना। जैसे कि एक सिंपल सा एक छोटा सा आपका माइंड टेस्ट करेंगे, ठीक है बच्चों। एक छोटा सा हम यहां पर माइंड टेस्ट करेंगे। आपके सामने मैं यहां पर कुछ नंबर्स लेकर के आऊंगा, ठीक है।
अब आपको खुद मतलब कि मिसिंग टर्म वहां पर आइडेंटिफाई करना है। देखो ये बिल्कुल अलग है, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे और सोचोगे कि what will be the next, next term क्या होगा, उसको आप आइडेंटिफाई करने की आप कोशिश करोगे। जैसे कि बच्चों अगर हम यहां पर देखें 8, 8, 9, 11, 14 और 18। अब मैं आपसे पूछूं कि बताओ ये नेक्स्ट क्या होगा। कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है, कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर से देना मुझे, ठीक है। कमेंट बॉक्स में सोचिए और बताइए कि यहां पर आप देख पा रहे हैं 8, देन 8, फिर 9, फिर 11, फिर 14, then 18। What will be the next, next क्या होगा? क्या आप कोई ऐसा प्रोग्रेशन यहां पर आइडेंटिफाई कर पा रहे हो, कोई ऐसा पैटर्न आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हो जिसके बेसिस पर आप नेक्स्ट में क्या होगा? चलिए ये एक हो गया। दूसरा एक और लेकर के आता हूं, 23, 27, 31, 35, 39। कमेंट बॉक्स में अपने आंसर करते चलना साथ में, है ना। जितना एक्टिव क्लास में रहोगे उतना ही ज्यादा बढ़िया से समझ में आएगा, ठीक समझ रहे हो? तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में अपना आंसर करते रहिएगा। 23, 27, 31, 35, 39। अब बताइए मिसिंग प्लेस पर क्या आएगा, यहां पर नेक्स्ट टर्म क्या होगा। इसके बाद 97, 90, 84, 79, 75, 72, what will be the missing term. यहां पर मिसिंग टर्म आपका क्या होगा, सोचिए, खुद सोचिए, दिमाग लगाइए, बिल्कुल दिमाग लगाइए, लॉजिक लगाइए। उसके बाद 1, 2, 4, 8, 16, 32, what will be the next, अगला क्या आएगा निकल करके, सोचिए। चलिए तो कमेंट कर रहे हैं सारे बच्चे, जल्दी से तुरंत एक बार सभी को सोचो, ऑब्जर्व करो और अपने आंसर्स को कमेंट बॉक्स में लिख करके बताओ, ठीक है। तो आई होप आप कुछ ना कुछ पैटर्न यहां पर ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि आपने दिमाग लगाया, सोचा, आपने यहां पर जो ये सोचा, आपको लग रहा है यहां से आपकी लॉजिकल थिंकिंग भी डेवलप होती है, ठीक है। इसलिए जब भी आप रीजनिंग मैथ्स की बात करते हैं ना, रीजनिंग मेंटल एबिलिटी की बात करते हैं, है ना, आप ऐसे ढेर सारे बच्चे होंगे जिन्होंने अलग जैसे एनटीएसई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वगैरह की प्रिपरेशन भी कर रहे होंगे, की भी होगी, तो उनको भी मालूम होगा कि ये मेंटल एबिलिटी का पार्ट होता है, क्योंकि यहां पर जब आप चीजों के बारे में सोचते हो ना तो अपने आप आपकी लॉजिकल थिंकिंग डेवलप होती है, ठीक है। तो बिल्कुल, तो बहुत सारे बच्चों ने यहां पर सोचा होगा और अपने अपने आंसर्स निकाले होंगे। चलिए अब मैं डिस्कस करता हूं, देखते हैं कि क्या पैटर्न यहां पर मिल रहा है, तो आप भी अपने आंसर को क्रॉस चेक करते चलना। चलिए भाई, तो सबसे पहले अगर हम यहां पर देखें, एक सेकेंड हम पेन सेलेक्ट कर लेते हैं। हाँ जी, तो पेन हमारा इधर पर है। चलो भाई देखते हैं। सबसे पहले अगर आप यहां पर देखो 8, देन 8, फिर 9, फिर 11, फिर 14, फिर 18। अगर आप ध्यान से देखिए तो ये हमारा फर्स्ट टर्म है। ओके, हमने फर्स्ट टर्म में क्या ऐड कर दिया, जीरो ऐड करा तो हमें 8 मिला, ठीक है। सेकेंड टर्म में जब हमने 1 ऐड करा तो हमें क्या मिला, 9 मिला।
थर्ड टर्म में जब हमने टू ऐड किया तो हमको क्या मिला, इलेवन मिला। फिर फोर्थ टर्म में जब हमने थ्री ऐड किया तो हमको क्या मिला, फोर्टीन मिला। फिर फोर्टीन में जब आपने फोर ऐड किया तो क्या मिला, एटीन मिला। अब आप सोचो कि अगर मैं एटीन में फाइव ऐड कर दूं तो एटीन प्लस फाइव क्या हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। बिल्कुल सही, यहां पर ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। ठीक है, तो कुछ नहीं है, यहां पर सिर्फ हमने एक पैटर्न को ऑब्जर्व किया, आइडेंटिफाई करके आंसर करने की कोशिश करी। सिमिलरली नेक्स्ट वाले पे आ जाओ, यहां पर twenty three, twenty seven, thirty one, twenty three में क्या ऐड किया आपने, यहां पर प्लस फोर आपने ऐड किया तो ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में अगेन आपने प्लस फोर ऐड किया तो थर्टी वन, यहां पर प्लस फोर आपने ऐड किया तो थर्टी वन, यहां पर प्लस फोर आपने ऐड किया तो थर्टी नाइन। अगेन जब आप यहां पर प्लस फोर ऐड कर दोगे तो क्या बन जाएगा, फोर्टी थ्री। तो यहां पर क्या आ गया बच्चों आपके पास, फोर्टी थ्री। नेक्स्ट में आ जाओ, नाइनटी सेवन में से क्या सब्ट्रैक्ट कर दिया आपने कि नाइनटी मिल गया। आपने बोला अच्छा यहां पर मैंने माइनस सेवन किया है, नाइनटी में से क्या सब्ट्रैक्ट किया कि एट्टी फोर मिल गया आपको। सोचिए, दिमाग लगाइए, आपने यहां पर सिक्स सब्ट्रैक्ट किया, ओके, यहां पर माइनस में फाइव किया, इधर पर माइनस में फोर किया, यहां पर माइनस में थ्री किया, अब यहां पर माइनस में टू करेंगे तो क्या मिल जाएगा, सेवेंटी। तो ये आपके पास निकल करके आ गया। ठीक है, पैटर्न ऑब्जर्व किया आपने यहां पर। ठीक है, नेक्स्ट में one two four eight sixteen thirty two, one में टू का मल्टीप्लाई किया टू, टू में फोर का मल्टीप्लाई किया फोर, फोर में टू का मल्टीप्लाई किया एट, एट में टू का मल्टीप्लाई सिक्सटी टू, सिक्सटीन, सिक्सटीन में टू से मल्टीप्लाई किया थर्टी टू, और देन थर्टी टू में टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, सिक्सटी फोर। यानी कि आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि ये आपका लिखा है टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, टू की power five, then what will be the next, two की पावर सिक्स। ठीक है बच्चों, तो कुल मिलाकर के अगर हम देखें तो इन सभी में हमने एक पैटर्न ऑब्जर्व किया। ठीक है, और पैटर्न के बेस पर हमने मतलब कि ये सब किसके एग्जांपल्स हो गए, प्रोग्रेशन के एग्जांपल्स। हाँ जी, अभी हम मूव करके आ रहे हैं arithmetic progression पर, लेकिन इस आइडिया को आपने समझा कि क्या है, क्योंकि कॉन्सेप्ट को समझना बहुत जरूरी है कि वाकई में ये जो टर्म हम यूज कर रहे हैं arithmetic progression, तो अर्थमेटिक को अलग करो, प्रोग्रेशन को अलग करो, तो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये समझ में आया यहां पर प्रोग्रेशन कि भाई आपको नेक्स्ट में क्या होगा ये बताना है। ठीक है, ये तो एक नेक्स्ट लेवल का हमने एक एग्जाम्पल के फॉर्म पर समझा। अब मूव करते हैं बच्चों, जैसे कि आपके arithmetic progression, कुछ स्पेशल काइंड के प्रोग्रेशन पर बात करेंगे। स्पेशल काइंड के प्रोग्रेशन में जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं कि कोई भी दो कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स आप ले रहे हैं, उनके बीच में एक कांस्टेंट डिफरेंस देखने को मिल रहा है। जैसे कि वन के बाद थ्री है, थ्री के बाद फाइव, फाइव के बाद सेवन, फिर नाइन, फिर इलेवन, फिर thirteen, fifteen. What will be the next? Your answer will be seventeen. ठीक है बच्चों, आंसर आपका क्या होगा यहां पर? आपका आंसर यहां पर अपने आप ऑटोमेटिक सेवनटीन आ जाएगा। ठीक है, सिमिलरली यहां पर भी आप देख पा रहे हैं थ्री थ्री का कॉमन डिफरेंस है, यहां पर आप टू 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 का कॉमन डिफरेंस आप देख पा रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो ये क्या है? ये कुछ स्पेशल काइंड के प्रोग्रेशन है और इन्हीं टाइप के प्रोग्रेशन को हम एक्चुअल में arithmetic progression बोलते हैं। ठीक है बच्चों, अब इसकी डेफिनेशन को समझ लेते हैं कि arithmetic progression क्या हुआ। An arithmetic progression is a list of number in which each term is obtained by adding a fixed number to the preceding term except the first term. कि एक arithmetic progression एक ऐसे नंबर्स यानी कि एक नंबर्स की लिस्ट है जिसमें अगर हम फर्स्ट टर्म को छोड़ देते हैं तो जो नेक्स्ट टर्म है वो फर्स्ट टर्म मतलब कि उससे प्रीसीडिंग टर्म में एक कांस्टेंट ऐड करने से मिल रहा है। ठीक है बच्चों, जैसे कि आपने एग्जांपल्स यहां पर देख ही लिए। अब द फिक्स्ड नंबर, ये जो फिक्स नंबर आप ऐड कर रहे हो फर्स्ट टर्म में, फिर सेकंड में, फिर थर्ड में, फिर फोर्थ में, ये आपके पास क्या है, इसको हम कॉमन डिफरेंस बोलते हैं। और जो फर्स्ट नंबर है आपके पास ये हमारा है ना, इसको हम फर्स्ट टर्म ऑफ एपी बोलते हैं। ठीक है, अब ये चीज समझना है कि जो कोई भी arithmetic progression है उसका जो कॉमन डिफरेंस है ये आपका निगेटिव, जीरो और पॉजिटिव, मतलब कि पॉजिटिव, नेगेटिव, जीरो कुछ भी हो सकता है। ठीक है, मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि आपका प्रोग्रेशन हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा, प्रोग्रेशन आपका नेगेटिव भी हो सकता है, प्रोग्रेशन मतलब कि कॉमन डिफरेंस पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। ठीक है बच्चों, जैसे कि कुछ एग्जाम्पल्स आप यहां पर देख पा रहे हैं। ठीक है, ये कुछ एग्जाम्पल्स है, वन बाय वन देखो। One two three four five six natural numbers, ये जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं ये भी क्या है, एक arithmetic progression के एग्जाम्पल्स हैं, क्योंकि इनमें भी एक कांस्टेंट वन हम ऐड करते जा रहे हैं तो नया नंबर मिलता जा रहा है। तो natural numbers is also an example of AP. Hundred seventy forty ten, यहां पर क्या हो रहा है, हर बार थर्टी डिक्रीज हो रहा है, सब्ट्रैक्ट हो रहा है। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखिए तो हंड्रेड में से सेवेंटी सब्ट्रैक्ट हुआ, वो थर्टी सब्ट्रैक्ट हुआ, सेवेंटी में से थर्टी तो फोर्टी, देन थर्टी तो टेन, इस तरीके से चल रहा है। ठीक है बच्चों, तो ये यहां पर अगर हम देखें तो यहां पर कॉमन डिफरेंस क्या है बच्चों, एक सेकेंड, यहां पर अगर हम कॉमन डिफरेंस की बात करें तो यहां पर कॉमन डिफरेंस आपके पास वन है। इधर पर कॉमन डिफरेंस की बात करें तो यहां पर कॉमन डिफरेंस आपके पास माइनस में थर्टी है। यहां पर कॉमन डिफरेंस की अगर हम बात करें तो क्या है, माइनस थ्री में वन ऐड किया माइनस टू, माइनस टू में वन ऐड किया माइनस वन, तो यहां पर कॉमन डिफरेंस क्या है बच्चों, वन। ओके, यहां पर अगर आप देखो थ्री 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 कुछ चेंज नहीं हो रहा, इसका मतलब ये नहीं है कि आपका ये एपी नहीं है, ये भी एक एपी है और इस एपी का जो कॉमन डिफरेंस है वो क्या है बच्चों, आपका जीरो है। सिमिलरली यहां पर minus one point zero minus one point five, तो यहां पर कॉमन डिफरेंस आपके पास माइनस में जीरो पॉइंट फाइव है। ठीक है, ठीक है बच्चों, तो ये आपके पास कुछ arithmetic progression के एग्जाम्पल्स हो गए। ठीक है, और ये जो d है ये वो कांस्टेंट है जो आप फर्स्ट टर्म में ऐड किया, देन सेकेंड में, देन थर्ड में, देन फोर्थ में, और आपको नेक्स्ट टर्म मिलता जा रहा है। ठीक है, इसलिए हमारे पास ये arithmetic progression का एक एग्जाम्पल हो गया। क्लियर हो गया यहां तक कॉन्सेप्ट? क्लियर है एकदम? चलो अच्छा बताओ यहां पर कौन कौन से एपी हैं, कौन कौन से arithmetic progression है, और अगर वो एपी है तो उनके नेक्स्ट टू टर्म क्या होंगे वो भी बताना है, जल्दी से बताओ। तो कमेंट बॉक्स बिल्कुल इसीलिए बनाया गया है कि आप अपने आंसर को कमेंट बॉक्स पे लिखिए। चलिए बताइए जल्दी से फटाफट से बताओ कि कौन कौन से यहां पर आपके एपी हैं और एपी के एग्जाम्पल्स हैं। करो करो करो। पहला वाला 4 10 16 22, क्या हो रहा है? 4 में 6 ऐड किया 10, 10 में 6 ऐड किया 16, 16 में 6 ऐड किया 22, यानी कि ये आपका एपी का एग्जाम्पल है। 22 में अगर आप 6 ऐड करोगे तो क्या बन जाएगा आपके पास? ये बन जाएगा 28। 28 में 6 ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा आपके पास? 34। तो ये आगे के दो टर्म हमने लिख दिए। 1 माइनस 1 माइनस 3 माइनस 5। 1 में हमने क्या किया? 1 में हमने माइनस टू ऐड किया तो क्या मिला? माइनस वन। माइनस वन में माइनस टू ऐड किया तो माइनस थ्री, माइनस फाइव, यहां पर क्या आएगा? माइनस में सेवन और माइनस में नाइन। ओके, ये भी आपके पास एपी का एक एग्जाम्पल है। Minus two then two, minus two and two, minus two and two, यहां पर प्रॉब्लम है, यहां पर आपको कांस्टेंट डिफरेंस नजर नहीं आ रहा है। This is not an AP. यहां पर अगर आप देखो 1 1 1 then 2 2 2 then 3 3 3, यहां पे कांस्टेंट डिफरेंस नजर नहीं आ रहा, तो ये भी आपका arithmetic progression नहीं हुआ। तो I think third and fourth are not AP, first and second are AP. Okay, clear है बच्चों? तो ये आपका इस तरीके से हमको आइडेंटिफाई करना है। तो अब एक क्वेश्चन बनता है कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि एपी है, सर कुछ फॉर्मूला वगैरह बता दो, है ना। तो फॉर्मूले वगैरह को समझने के लिए सबसे पहले हम समझते हैं बच्चों arithmetic progression के जनरल फॉर्म क्या होता है। ठीक है बच्चों, arithmetic progression का जनरल फॉर्म, तो जो जनरल फॉर्म है उसके लिए हम सपोज करते हैं कि लेट सपोज, ठीक है बच्चों, लेट सपोज फर्स्ट टर्म, ठीक है बच्चों, first term of AP, first term of AP equals to A. Suppose करो एपी का फर्स्ट टर्म ए है और इस एपी का जो कॉमन डिफरेंस है बच्चों, ठीक है, एपी का जो कॉमन डिफरेंस है वो आपके पास क्या है बच्चों, डी के इक्वल है। फर्स्ट टर्म ए है एंड कॉमन डिफरेंस उसका आपको डी के इक्विवेलेंट है। ओके, नाउ इसका जो जनरल फॉर्म है, हमने क्या बोला कि अगर फर्स्ट टर्म ए है तो फर्स्ट टर्म को आपने एज इट इज रखा, फिर नेक्स्ट टर्म फाइंड करने के लिए प्रीवियस वाले टर्म में वो कॉमन नंबर हम ऐड कर देंगे, तो क्या बन जाएगा, ये d है तो नेक्स्ट टर्म आपका a प्लस डी बन गया, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट टर्म अगर हमको फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे बच्चों, है ना, इस टर्म में क्या करेंगे बच्चों, वापस से d ऐड कर देंगे, तो a प्लस में आपका टू डी, सिमिलरली यहां पर a प्लस में आपका थ्री डी, और इस तरीके से मूव करते करते हम यहां पर nth टर्म तक पहुंच जाएंगे। कहां तक पहुंच जाएंगे बच्चों, nth टर्म तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। देख पा रहे हो, this is your first term. यहां पर देखना, ये आपके पास आपका फर्स्ट टर्म है, ये आपके पास आपका सेकेंड टर्म है, this is your third term and this is your fourth term. अब जैसे ही आपने first second third fourth term को देखा तो अब आपके दिमाग में फिर से एक बत्ती जली होगी, फिर से एक ब-, एक लाइट जली होगी, ठीक है। और फिर से आपके माइंड में होगा, सर जी यहां पर फिर से मैं एक पैटर्न ऑब्जर्व कर पा रहा हूं। वो क्या पैटर्न आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, जल्दी से बताइए, वो क्या पैटर्न है जो आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, देखिए जल्दी से बताइए क्या पैटर्न है जो आप यहां पर ऑब्जर्व कर पा रहे हैं। जी हां, कि जब यहां पर सेकेंड टर्म है तब डी का कॉफिशिएंट वन है, जब यहां पर थर्ड टर्म है तो डी का कॉफिशिएंट टू है, जब यहां पर फोर्थ टर्म है तो डी का कॉफिशिएंट एन है। तो अगर मैं यहां पर nth टर्म की बात करूंगा तो nth टर्म जो होगा, ठीक है बच्चों, जो nth टर्म होगा उसको हम क्या लिख पाएंगे, a प्लस में, क्योंकि जब फोर था तो यहां पर थ्री था, तो मतलब कि nth टर्म में n माइनस वन इंटू में d से रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये आपके पास nth टर्म बच्चों निकल करके आ गया। क्या आ गया भाई, ये आपको nth term of AP arithmetic progression का nth टर्म क्या होगा ये निकल के आ गया। और इन जनरल फॉर्म पर अगर हम बात करें, कोई भी arithmetic progression है उसके nth टर्म को अगर हम देखें तो उसको बच्चों हम टीएन से या फिर कई जगहों पर कई बुक्स में एन से डिनोट करते हैं, और ये आपके पास ए प्लस में एन माइनस वन इंटू में डी के फॉर्म का होता है। क्लियर है बच्चों, ये arithmetic progression का nth टर्म है, ठीक है बच्चों, ये arithmetic progression का आपका nth टर्म हो गया। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखिएगा कि कोई भी arithmetic progression है, ठीक है, उसका जो जनरल टर्म बोलूं या nth टर्म बोलूं, वो हमेशा वेरिएबल n के रिस्पेक्ट में एक लीनियर फंक्शन या एक लीनियर पॉलिनोमियल होता है, है ना। मतलब कि अगर मैं आपसे बात करूं कि कभी भी कोई arithmetic progression का जो जनरल टर्म है वो वेरिएबल n के रिस्पेक्ट में एक लीनियर पॉलिनोमियल होगा। क्या होगा, एक लीनियर पॉलिनोमियल होगा, कभी भी कोई क्वाड्रेटिक नहीं हो सकता। मतलब कि सिंपल सी मैं बात करूं तो यहां पर अगर मैं बोलूं कि कोई arithmetic progression है उसका जो जनरल टर्म है वो कुल मिलाकर के a प्लस में, है ना, है ना, a प्लस में बी एन के फॉर्म का, यानी कि हम बोल सकते हैं आपका एक n के रिस्पेक्ट में एक क्या होगा, n के रिस्पेक्ट में एक लीनियर पॉलिनोमियल होगा, है ना। तो यहां पर n की n वेरिएबल है तो आप जब करोगे ना तो a प्लस डी और डी एन, तो कुल मिलाकर के वो आपका एक लीनियर पॉलिनोमियल आ जाएगा। या फिर आप चाहो तो उसको ऐसे भी सिंप्लीफाई करके लिख सकते हो, ठीक है।
ओके, आप चाहो तो इसको ऐसे भी सिंप्लीफाई करके लिख सकते हो कि ये बन जाएगा a प्लस में आपका एन डी और माइनस में आपका d, तो a प्लस डी को आप अलग कर लो, ठीक है, और सॉरी a माइनस डी आएगा यहाँ पर, ठीक है, आप चाहो तो उसको अलग कर लो, a माइनस में d और यहाँ पर एन डी, ठीक है बच्चों, अब आप देख पा रहे हैं, ठीक। तो बेसिकली क्या है nth टर्म, nth टर्म आपका वेरिएबल n के रिस्पेक्ट में, यहां पर n आपका एक वेरिएबल है, a फर्स्ट टर्म है वो फिक्स है, d कॉमन डिफरेंस है वो भी फिक्स है, तो वेरिएबल क्या है यहां पर, केवल केवल n, तो मतलब कि n के रिस्पेक्ट में एक लीनियर पॉलिनोमियल होता है, ठीक है बच्चों, ये आइडिया समझ में आ गया, क्लियर है यहां पर कॉन्सेप्ट। चलिए अब इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस देखेंगे तो आपको और बेटर आइडिया यहां पर लगेगा। जैसे कि बच्चों क्वेश्चन है कि which term of AP arithmetic progression का कौन सा term, which term of AP is 79, इस arithmetic progression का कौन सा टर्म आपका 79 होगा, ठीक है बच्चों। अब एक सिंपल सी बात अगर आप यहां पर सोचिए कि ये अगर आपको एपी है ये कैसे पता चला, क्योंकि लिखा है एक तो पहली बात है, और दूसरा आपको खुद चेक करना है, तो आप क्या करोगे, आप चेक करो कि A2 माइनस ए वन, ठीक है, इक्वल टू ए थ्री माइनस में ए टू इक्वल टू, अगर मैं डॉट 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 बात करूं, ए एन माइनस में ए एन माइनस वन, ये हमेशा क्या होगा बच्चों, कांस्टेंट डी के बराबर होगा, हमेशा से कांस्टेंट डी के बराबर होगा, क्लियर। तो ये हमेशा इस चीज को अपने दिमाग में आपको रखना है, ठीक है। जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हो कि थ्री सेवन इलेवन, तो क्या नजर आ रहा है बच्चों यहां पर, कॉमन डिफरेंस फोर का नजर आ रहा है, ठीक है। तो यहां पर अगर हम ध्यान से समझे तो आप देख सकते हैं कि इस arithmetic progression का जो फर्स्ट टर्म है, ठीक है बच्चों, एपी का जो फर्स्ट टर्म है वो क्या है, इसका फर्स्ट टर्म आपका थ्री है, और जिसको हम बेसिकली ए से डिनोट करते हैं, ठीक है बच्चों। और कॉमन डिफरेंस की अगर मैं बात करूं तो इसका जो कॉमन डिफरेंस है, ठीक है, इसका कॉमन डिफरेंस अगर आप देखो तो यहां पर हमने सेवन माइनस थ्री कर दिया, ठीक है, तो d इक्वल टू हम क्या करेंगे, सेवन, सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस करेंगे तो आपके पास फोर आ गया, तो कॉमन डिफरेंस आपके पास फोर आ गया। अब आपसे पूछ रहा है कि विच टर्म ऑफ एपी, इस arithmetic progression का कौन सा टर्म, कौन सा टर्म आपका 79 होगा। देखो उसको छोड़ो, पहले तो ये सोचते हैं कि अगर मैं आपसे पूछूं कि ये बताओ इस arithmetic progression का फिफ्थ टर्म क्या होगा, ठीक है, इस arithmetic progression का फिफ्थ टर्म आप देख पा रहे हो, third, first term is three, second term is seven, third term is eleven, fourth term is fifteen, then what will be the next. तो आप सिंपली देख पाओगे यहां पर कि फिफ्थ टर्म जो होगा वो a प्लस में फोर डी के इक्वल होगा, ठीक है। फिफ्थ टर्म क्या होगा, a प्लस में फोर डी। तो डायरेक्टली आप यहां पर चाहो तो सीधे 15 में 4 ऐड करोगे तो आप क्या लिख पाओगे, यहां पर लिखा आपने 3 इंटू में 4 और d की वैल्यू आपने यहां पर 4 लिख दिया, तो ये आपके पास 19 आ गया। तो नॉर्मली आप चाहो तो यहां पर 4 ऐड करके आप फिफ्थ टर्म बता पाते, ठीक है। तो अगर आपको कोई भी जनरल टर्म यहां पर निकालना है, कोई भी जनरल टर्म निकालना है, जैसे कि टी फाइव हो गया, आपसे पूछ लेता अच्छा ये बताओ टी फिफ्टीन क्या होगा, फिफ्टींथ टर्म क्या होगा इस arithmetic progression का फिफ्टींथ टर्म। तो आपको फॉर्मूला मालूम है कि nth टर्म क्या होता है, nth टर्म का फॉर्मूला मालूम है कि a प्लस में आपका n माइनस वन इंटू में d होता है, ठीक है, ये होता है nth टर्म का फॉर्मूला। तो तुरंत अगर फिफ्टींथ टर्म निकालना है तो क्या करोगे आप, a प्लस में फिफ्टीन माइनस वन इंटू में d, मतलब कि आप क्या लिखोगे, a प्लस में फोर्टीन डी। तो ये चीज भी एक यहां पर आप पैटर्न ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, ठीक है। इस चीज को भी लिंक बनाना है डायरेक्टली। कभी भी आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आपको उसको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है। क्या आपने देखा कि अगर फिफ्थ टर्म फाइंड करना है तो a प्लस में फोर डी है, फिफ्टींथ टर्म फाइंड करना है तो a प्लस में फोर्टीन डी, यानी कि जो यहां पर n है इधर पर उसका एक कम कर दो और सिंपली a और d की वैल्यू को पुट कर दो। तो अगर इन जनरल मैं आपसे पूछूं कि फिफ्टींथ टर्म क्या होगा इस A.P का, तो आप सिंपली क्या लिखोगे, थ्री प्लस में फोर्टीन टाइम्स आपका फोर, तो ये बन गया थ्री प्लस में फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर वन जा फोर प्लस वन फाइव, तो ये बन गया आपके पास फिफ्टी नाइन। ओके, ये क्या बन गया आपके पास फिफ्टी नाइन। यहां से हमको निकल के आ गया कि हम arithmetic progression का कोई भी टर्म आपसे मैं पूछूंगा आप निकाल पाओगे, निकाल पाओगे कि नहीं निकाल पाओगे, ठीक है। मतलब कि कोई भी टर्म की अगर हम बात करें तो यहां पर आप टर्म बड़े ही इजीली निकाल पाओगे। लेकिन अब पूछ क्या रहा है क्वेश्चन में, है ना, क्वेश्चन एक लेवल प्लस का है, इसलिए पहले मैंने आपको बेसिक समझाया, ठीक है, पहले मैंने आपको बेसिक समझाया कि बेसिक क्या है इसका। अब देखो, अब आपसे पूछ रहा है कि 79 कौन सा टर्म होगा, है ना, कौन सा टर्म 79 होगा ये पूछ रहा है, हमें तो नहीं मालूम भाई, है ना। अब जरूरी थोड़ी है कि यहां पर हम 4 4 4 ऐड करके चेक करते जाएंगे कि 79 कब मिलेगा। हम लगाएंगे यहां पर लॉजिक। क्या लगाएंगे, लॉजिक। हमने क्या सोचा कि हम सपोज कर लेते हैं कि लेट सपोज, ठीक है, क्या सोच लिया बच्चों कि लेट सपोज nth टर्म जो है आपके पास, ठीक है बच्चों, nth term of AP, nth term of AP आपके पास है मान लो 79, है ना। हमें n की वैल्यू फाइंड करनी है तो हमने सपोज कर लिया कि nth टर्म आपका 79 है। ओके, तो आपको मालूम है कि यहां पर Tn इक्वल टू होता है a प्लस में n माइनस वन इंटू में d।
टी एन की वैल्यू आपने 79 बोल दी, बहुत ही बढ़िया। ए की वैल्यू आपके पास 3 है, एन एज इट इज रखा, डी की वैल्यू आपने यहां पर 4 पुट कर दिया। वैल्यूज को रखते हैं तो 3 प्लस में 4n माइनस का 4 इक्वल्स टू 79। Now 79 equal to आप यहां पर देख सकते हो 4n माइनस का 1, इस तरफ ले आया तो ये बन गया 80 इक्वल टू आपके पास 4n। Now यहां से डिवाइड कर दोगे बच्चों तो n की वैल्यू आपके पास कितनी आएगी, 20। मतलब कि इस arithmetic progression का, ठीक है बच्चों, हम क्या बोलेंगे यहां पर लिख देंगे कि hence twentieth term, twentieth term of A P equals to 79। A P का ट्वेंटियथ टर्म आपका क्या होगा, 79 होगा। ठीक है, सारे कॉन्सेप्ट यहां पर क्लियर हो गए, है ना, कि जनरल टर्म क्या है, मतलब क्या है इसके पीछे का। ठीक है, ये बात समझ में आई। कॉमन डिफरेंस निकालना है तो हमेशा सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस करके देख लो, या थर्ड में से सेकेंड को, फोर्थ में से थर्ड को, इस तरीके से कॉमन डिफरेंस निकाल पाओगे। ठीक है, फर्स्ट टर्म को हमेशा ए से डिनोट करते हैं, कॉमन डिफरेंस को इन जनरली हम डी से डिनोट करते हैं। ओके, चलिए, और अगर फिफ्थ टर्म की बात करें, मतलब कि एनथ टर्म की बात कर रहे हैं, तो हमेशा यहां पर एन माइनस वन होता है। तो फिफ्थ टर्म मतलब कि A plus four D, fifteenth term मतलब कि ए प्लस में फिफ्टीन माइनस वन मतलब कि फोर्टीन डी। तो इस तरीके से कोई भी टर्म आप निकालोगे। तो मतलब अगर मैं आपसे पूछूं कि ये बताओ 25 टर्म क्या होगा, तो आप बोलोगे टी ट्वेंटी फाइव, सर जी ए प्लस में ट्वेंटी फोर डी। मैं आपसे बोलूंगा बताओ 99 टर्म क्या होगा, तो आप बोलोगे T ninety nine equal to A plus में 98 डी। क्या अब आप पूरा फॉर्मूला लिखोगे कि डायरेक्टली बताओगे? डायरेक्ट बताओगे ना कि सीधे 25 है तो यहां पर डी के प्रोडक्ट में 24 रखेंगे। अगर 99 टर्म पूछ रहा है तो डी के प्रोडक्ट में 98 रखेंगे, उससे एक कम। तो इस तरीके से आइडिया लग गया कि कैसे डायरेक्ट अप्रोच आप करोगे। Formula A plus N minus one into D, तो एन की वैल्यू पुट करना, ये सब कुछ नहीं करना, ठीक है, डायरेक्ट रखना। ओके, पक्का। चलो भाई, तो ये क्वेश्चन आपका पहला क्वेश्चन था जिसमें हमने पूरे आपके ये कॉन्सेप्ट कवर कर लिए। चलिए अब आते हैं कुछ और क्वेश्चंस इन्हीं पर बेस्ड देखते हैं। Find the twentieth term from the last term of the AP. Arithmetic progression given है हमको। अब आगे से ट्वेंटियथ टर्म नहीं पूछा, हमारे जो एग्जामिनर साहब है, जो जिन्होंने पेपर बनाया, उन्होंने बोला कि चलो बच्चों को घुमाते हैं। उन्होंने आपको थोड़ा सा घुमाने की कोशिश करी और क्या कर दिया कि आपसे ये नहीं बोला कि स्टार्टिंग से, क्योंकि स्टार्टिंग से तो बच्चों को फॉर्मूला रटा हुआ है, रटा हुआ है। अच्छा ट्वेंटियथ टर्म ए प्लस में नाइनटीन डी तुरंत बोल देते है ना, लेकिन उन्होंने समझा कि नहीं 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 रुको, इनको थोड़ा सा हम क्या करते हैं, घुमाते हैं, ठीक है, थोड़ा सा इनको घुमाया, उन्होंने बोला कि भाई लास्ट से ट्वेंटियथ टर्म, लास्ट से बताओ। आप सोचो लास्ट से ट्वेंटियथ टर्म कैसे निकालेंगे। इसको करने के दो तरीके हैं। पहले तो एक जनरली हम कुछ ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। पहले जनरल ऑब्जर्वेशन पर हम टाइम देंगे क्योंकि ये चीज आपको फॉर्मूला क्रिएट करने में हेल्प करता है। जनरल ऑब्जर्वेशन सपोज करिए A one, A two, A three, A four, A five, A six, A seven, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं, समझिएगा, अगर मैं आपसे पूछूं कि लास्ट से सेकेंड टर्म क्या है, लास्ट से सेकेंड टर्म आप बोलोगे ए सिक्स है। लास्ट से सेकेंड टर्म आपके पास क्या है, ए सिक्स है, ठीक है बच्चों। टोटल कितने टर्म थे आपके पास, सेवन टर्म थे, टोटल सेवन टर्म्स हैं। तो लास्ट से सेकेंड टर्म ए सिक्स है। अब मैं आपसे पूछूं कि बताइए ए सिक्स स्टार्टिंग से कौन सा टर्म है। अगर मैं स्टार्टिंग से आपसे पूछूं तो आप क्या बोल पाओगे कि आप सिंपली यहां पर देख पा रहे हो कि लास्ट से टोटल टर्म कितने थे, टोटल टर्म आपके पास सेवन थे। समझे ना कि अगर लास्ट से ट्वेंटियथ पूछ रहा है तो लास्ट के टर्म में मैं स्टार्टिंग से क्या आइडेंटिफाई कर सकता हूं कि अगर मैं पूछूं कि लास्ट से सेकेंड टर्म आपका ए सिक्स है, लेकिन अगर मैं फर्स्ट से निकालना चाहूं तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, सेवन। हमने लास्ट से सेकेंड टर्म की बात करी तो माइनस में टू कर दिया, और इसमें अगर हम प्लस में वन कर देंगे तो सेवन माइनस टू कितना बना, फाइव, फाइव प्लस वन कितना बना, सिक्स, तो ये अपने आप टी सिक्स आ जाएगा। तो फ्रॉम स्टार्टिंग ये आपका सिक्स टर्म हो गया कि नहीं हो गया, समझे? समझने की कोशिश किया आपने? यहां पर क्या बोला मैंने कि लास्ट से सेकेंड टर्म, ठीक है, अगर मैं बोलूं second term, second term from last, from last, ये आपका इक्वल होगा, ठीक है, ये आपका इक्वल होगा n माइनस में, जब सेकेंड टर्म की बात करें तो, तो n माइनस में two plus one term from starting, n minus two plus one term from starting, ठीक है बच्चों, स्टार्टिंग से आपका ये वाला टर्म बनेगा, समझे, है ना। अगर यही फंडा तुम फॉर्मूले में अप्लाई कर रहे हो, ध्यान समझना, आपने बोला कि लास्ट से सेकेंड टर्म, तो स्टार्टिंग से कौन सा टर्म होगा, तो आप बोलोगे टोटल नंबर ऑफ टर्म इसमें कितने हैं, पहले तो सेवन, ये आपको मालूम होना चाहिए कितने टर्म है, आपने बोला सेवन। अच्छा लास्ट से सेकंड बोला है तो स्टार्टिंग से हम क्या करेंगे, एन यानी कि total number of terms minus में टू प्लस में वन ऐड कर दोगे, तो ये आपका स्टार्टिंग से ये कौन से प्लेस पर होगा, स्टार्टिंग से ये कौन से प्लेस पर होगा, वो टर्म आप यहां पर निकाल पाओगे, ठीक है, है ना। इसी तरीके से अगर मैं इस क्वेश्चन में अप्लाई करता हूं यही फंडा, तो डायरेक्टली हम आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। आ जाओ, चलो, है ना, यही फंडा अगर मैं यहां पर अप्लाई करता हूं तो सबसे पहले आपसे यह पूछे कि बताओ find the twentieth term from the last term of the A P. ठीक है, तो सबसे पहले अगर आप ये देखो कि इस arithmetic progression में कितने टर्म्स हैं, है ना, इस arithmetic progression में कितने नंबर ऑफ टर्म्स हैं, तो हमने सपोज कर लिया कि एनथ टर्म जो आपका है, जो लास्ट टर्म बोले या इसको मैं लास्ट टर्म भी बोल सकता हूं कि जो लास्ट टर्म एनथ टर्म की अगर मैं बात करूं, ये आपके पास क्या 253 है। ठीक है बच्चों, तो इसको हम बोल सकते हैं कि टी एन इक्वल टू आपके पास ए प्लस में एन माइनस वन इंटू में d, that will be equal to 253, और ए की वैल्यू आपने यहां पर 3 पुट कर दी और एन माइनस वन, और डी की वैल्यू की बात करेंगे तो डी निकालना है तो यहां पर d equal to eight minus में 3 किया तो आ गया 5, तो यहां पर आपने 5 पुट कर दिया, तो ये बन गया आपके पास 3 प्लस में 5n माइनस में 5, that will be equal to 5n minus में 2 इक्वल टू 253। नाउ ये बन गया आपके पास 255 equal to 5n। Now you will get the value of n, तो 255 अपॉन में n करोगे, सॉरी 5 करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, n की वैल्यू। तो ये बन गया आपके पास कितना, आपके पास 5 5 जब 51, यानी कि आपके पास इस A P में 51 टर्म्स हैं। कितने टर्म्स हैं, 51 टर्म्स। ओके, कितने टर्म्स हैं, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स अगर हम बात करें तो इस arithmetic progression में 51 टर्म्स है। अब आपसे क्या पूछ रहा था, ट्वेंटियथ टर्म, क्या पूछ रहा था, twentieth term from last, from last. तो हम क्या निकालेंगे, टी, एन की वैल्यू कितनी है बेटा, 51, माइनस में ट्वेंटियथ टर्म निकालना तो माइनस का 20 प्लस में आपने 1 कर दिया, तो ये बन गया आपके पास एक तरीके से 51 माइनस का 19, है ना। या सिंपली अगर मैं बोलूं तो 51 में से 20 माइनस किया तो 31, फिर ऐड कर दोगे तो 32, मतलब कि हम टी थर्टी टू की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं, टी थर्टी टू की बात कर रहे हैं। ओके, तो यानी कि twentieth term from last, last से जो ट्वेंटियथ टर्म होगा वो स्टार्टिंग से आपका थर्टी टूथ टर्म होगा, स्टार्टिंग से आपका थर्टी टूथ टर्म होगा। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ टी थर्टी टू क्या होगा, तो आप बोलोगे ए प्लस में थर्टी वन डी, ए की वैल्यू आपने पुट कर दी यहां पर 3, 31 और डी की वैल्यू आपने यहां पर पुट कर दी कितनी बच्चों, 8 माइनस थ्री मतलब कि आपके पास 5, तो 3 प्लस में 5 वन जा 5, 5 3 जा आपके पास 15। ठीक है बच्चों, तो क्या निकल के आ गया, 155 plus 3 equal to 158, this is your answer. ठीक है बच्चों, ये एक ऐसा मेथड था जो थोड़ा सा लॉन्ग लगा होगा, ठीक है, ये एक ऐसा मेथड था जो कि आपको थोड़ा सा लंबा लगा होगा। इसका एक शॉर्टकट मेथड भी है। अब आप सोच रहे होगे कि सर जी जब आपको शॉर्टकट मेथड मालूम था तो आपने मुझको ये लॉन्ग प्रोसेस क्यों बताई।
इसके पीछे का एक रीजन है कि कई ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जहां पर वो शॉर्टकट मेथड आप अप्लाई नहीं कर पाते हो, ठीक है। तो पहले तो इसको समझ लो, फिर शॉर्टकट मेथड बताऊंगा, तो आपके लिए चीजें दोनों तरीके से आसान होंगी कि कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है तो शॉर्टकट मेथड से सॉल्व कर लो, मार्क्स पूरे मिलेंगे, लेकिन मतलब कि सिंपल प्रॉब्लम है तो शॉर्टकट मेथड अप्लाई कर लो, कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है तो वहां पर ये जो फंडा मैंने आपको बताया ना कि twentieth term from last, last से जो ट्वेंटियथ टर्म होगा वो क्या होगा, स्टार्टिंग से 51 नंबर ऑफ टर्म्स थे माइनस में 20 प्लस 1 के बराबर होगा, तो यानी कि स्टार्टिंग से थर्टी टूथ टर्म होगा आपका, ठीक है। ये चीज समझनी है आपको, और ये आपके पास 158 निकल करके आ गया। क्लियर हो रहा है कॉन्सेप्ट? चलिए अब मैं बताता हूं आपको इसका शॉर्टकट मेथड, और शॉर्टकट मेथड देखने के बाद आप क्या करोगे, वाह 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 वाह, ठीक है, आपके मुंह से निकलेगी वाह वाह। अब शॉर्टकट मेथड क्या है, सबसे पहले एपी आपने देखा कि arithmetic progression है 3 8 13, उसके बाद आपके पास dot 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 आपके पास है 253, ठीक है, ये एपी है, ठीक है। आपको मालूम है कि इस arithmetic progression में फर्स्ट टर्म 3 है, सेकेंड टर्म 8 है, तो कॉमन डिफरेंस आप यहां पर देख पा रहे होगे कि इस एपी का कॉमन डिफरेंस आपके पास कितना है, 5 का है। अब सोचो, मैंने बोला ना कि टीचर ने सोचा कि इनको घुमा देते हैं, तो आपने भी क्या किया, आपने भी पूरी arithmetic progression को घुमा दिया और घुमा करके लिखा कि भाई 253 मान लो हमारा फर्स्ट टर्म है, अगर आप एंड से बढ़ोगे तो 253 के पहले क्या आएगा, क्योंकि डिफरेंस कितने का था, 5 का, तो एंड से डिफरेंस कितने का होगा, माइनस फाइव का, कि 253 से पहले कौन सा टर्म होगा, तो आप बोलोगे 248, 248 से पहले कौन सा टर्म होगा, तो आप क्या बोलोगे, डेफिनेटली 243। तो अपने आप आप यहां पर अगर रिवर्स ऑर्डर में चलने लग जाते हो तो अब आपके लिए कहानी ऐसी कुछ बन गई कि लास्ट में 8 और 3 आ गया। पूरी एपी को आपने क्या कर दिया, पलट दिया, घुमा दिया। और अब ये नई arithmetic progression है आपके पास, और इस नई arithmetic progression का जो अब फर्स्ट टर्म अगर आप देखोगे तो 253 ले लिया, ठीक है। और इसका अगर तुमने कॉमन डिफरेंस अगर मैं बोलूं, सपोज करो डी के ऊपर डैश लगा दिया, तो इसका कॉमन डिफरेंस क्या है आपका, माइनस में 5। पहले 5 था तो अब क्या हो गया, माइनस में 5। एंड से ट्वेंटियथ टर्म निकालना था, एंड से ट्वेंटियथ मतलब कि अब यहां से ट्वेंटियथ टर्म निकालना है, तो बताओ टी डैश ट्वेंटी क्या बनेगा, ए की वैल्यू आपके पास 253 प्लस में 20 है तो यहां पर 19, और डी की वैल्यू आपने यहां पर रखी माइनस में 5। पुट दिस वैल्यू 253 और 9 5 जो आपके पास 45, 5 वन जा 5 और 4 9 माइनस का 9 95, सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो यहां से आपके पास 158 निकल करके आ गया। ये भी आपका आंसर आ गया डायरेक्टली। ये आपका क्या बन गया, शॉर्टकट मेथड।
ठीक है बच्चों, ये बन गया आपके पास एक शॉर्टकट मेथड, जहां पर आपने क्या किया, एपी को ही थोड़ा सा पलट दिया। ठीक है, arithmetic progression को ही आपने क्या कर दिया, थोड़ा सा आपने रिवर्स कर दिया, रिवर्स ऑर्डर में ले गए और रिवर्स ऑर्डर में देकर के आपने निकाल लिया। चलिए इसको पहले आप नोट कर लें जल्दी से फटाफट। हो गया बच्चों, पक्का क्लियर है मामला? बस यही चीज समझनी थी यहां पर। ठीक है, तो ये आपका एक अच्छा क्वेश्चन था जहां पर हमने एक फॉर्मूले पर बेस देखा कि कभी भी आपको एंड से टर्म निकालना है तो ये देखो कि नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं उसमें, वो नंबर ऑफ टर्म्स निकाल लो। उसके बाद एंड से ट्वेंटियथ पूछ रहा है तो टी एन मतलब total number of terms minus में ट्वेंटी प्लस में वन, इधर से आपने फॉर्मूले के थ्रू ये आपने निकाल लिया। यहां पर प्रोसेस क्या करनी पड़ी कि यहां पर आपको एन की वैल्यू निकालनी पड़ी थी कि एन इक्वल टू 51 आपको निकालना पड़ा। ठीक है, यहां पर आपको क्या किया, कुछ नहीं किया आपने, पूरी एपी को आपने रिवर्स कर दिया और रिवर्स किया तो जब कॉमन डिफरेंस आपका 5 था तो नए में कॉमन डिफरेंस आपको माइनस फाइव बन गया, है ना। ऑब्वियसली बात है ना कि अगर एपी स्टार्टिंग से बढ़ रही है तो एंड से देखोगे तो डिक्रीज करती लगेगी ना, एंड से अगर बढ़ोगे तो है ना, अगर आप सीढ़ी चढ़ करके ऊपर जाते हो, ठीक है, तो आप ऊपर जा रहे हो, जब ऊपर से नीचे आओगे तो आप नीचे को डिक्रीज करते हुए आओगे ना, तो ऑर्डर तो रिवर्स हो जाएगा, तो अपने आप यहां पर माइनस बन जाएगा, बाकी कुछ नहीं है। लास्ट से ट्वेंटियथ टर्म निकाल लो, 158 आ गया। क्लियर है, ऑल सेट, बहुत ही बढ़िया। चलिए, तो ये क्वेश्चन था आपका शॉर्टकट मेथड। ये दोनों ही याद रखना क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे जहां पर हमें शॉर्टकट मेथड अप्लाई करने में प्रॉब्लम होती है, वहां पर हम फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, determine the AP whose third term is 16 and the seventh term exceeds the fifth term by 12। आपको एक एपी डिटरमाइन करनी है जिसमें बोल रहा है कि third term 16 and the seventh term exceeds the fifth term by 12। आपको T3 की वैल्यू क्या दे दी है 16, और बोल रहा है कि सेवेंथ टर्म जो T7 है वो फिफ्थ टर्म से फिफ्थ टर्म से 12 ज्यादा है, एक्सीड। तो अगर ये ज्यादा है तो इसमें 12 ऐड करोगे तो ये आपके पास एक्चुअल में क्वेश्चन में हमें गिवन है। ठीक है बच्चों, ये प्रॉब्लम में क्वेश्चन में हमको गिवन है। ठीक है, अगर मैं आपसे एक जोक की बात करूं, एक सिंपल सा एक जोक है कि अगर एक मैथमेटिक्स वाली बुक बाकी की अदर बुक से अगर बातचीत करे, ठीक है, एक मतलब बात करते हैं, सो सपोज करो एक मैथ्स की बुक है और मैथ्स की बुक कोई दूसरी बुक्स के साथ में बातचीत कर रही है, चिट चैट कर रही है, ठीक है, तो आप बता सकते हैं कि एक मैथ्स की बुक दूसरी बुक से क्या बोलेगी?
बताइए, एक मैथ्स वाली बुक दूसरी बुक से क्या बोलेगी? अगर एक मैथ्स की बुक दूसरी बुक से बातचीत करे, चिट चैट कर रही है, तो क्या बोलेगी? यार I have lots of problem. क्या बोलेगी भाई? I have lots of problem. क्योंकि एक मैथ्स की बुक जो होती है ना, प्रॉब्लम से भरी हुई होती है, उसमें ढेर सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है। तो मैथ्स की बुक की सबसे बड़ी क्या है कि I have lots of problem, ठीक है। तो मैथमेटिक्स वाले स्टूडेंट भी जब किसी से मिला करो ना तो बोला करो यार मैं मैथ्स का स्टूडेंट हूँ, I have lots of problem to solve. तो चिंदी इंदी बातों में परेशान थोड़ी होते हैं। आ जाइए, ठीक है। तो टी सेवन इक्वल टू ये आपके पास गिवन है, ठीक है। अब मामला समझते हैं। हमें यहाँ पर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो क्या करना पड़ेगा, लेट सपोज, ठीक है बच्चों, लेट सपोज आपके पास फर्स्ट टर्म ऑफ एपी, ठीक है, एपी का फर्स्ट टर्म बच्चों हमने सपोज कर लिया एपी का ए है, ठीक है, और इसका कॉमन डिफरेंस हमने सपोज कर लिया, ठीक है, इसका कॉमन डिफरेंस, ठीक है, कॉमन डिफरेंस सपोज कर लो आपने डी कर लिया, ठीक है, बढ़िया। तो अगर मैं इसके जनरल टर्म एनथ टर्म की बात करूंगा तो वो आपके पास ए प्लस में एन माइनस वन इंटू में डी हो जाएगा। यहां तक क्लियर है। अब देखना टी थ्री की वैल्यू सिक्सटीन है, ओके, तो मतलब कि आपको मालूम है कि टी थ्री होगा ए प्लस में टू डी के इक्वल और इसकी वैल्यू आपके पास क्या है सिक्सटीन। तो ये आपके पास एक पहला इक्वेशन के फॉर्म में बन गया। This is your equation number one, ये आपके पास इक्वेशन नंबर वन है। नाउ अब सेकेंड इक्वेशन बनाते हैं टी सेवन। तो टी सेवन का मतलब क्या होता है? टी सेवन का मतलब हुआ ए प्लस में आपका सिक्स डी और टी फाइव का मतलब हुआ आपके पास ए प्लस में आपका फोर टाइम्स डी। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हमको ये दे दिया कि भाई ए प्लस में सिक्स डी की जो वैल्यू है वो इक्वल टू है फिफ्थ टर्म यानी कि ए प्लस फोर डी और प्लस में ट्वेल्व के। अब आप देखिएगा, दिमाग लगाइए कि दोनों साइड पर ए और ए कॉमन नंबर है विद पॉजिटिव साइन, तो ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे। फोर डी में से सिक्स, सिक्स डी में से फोर डी माइनस कर दिया तो टू डी इक्वल टू आपके पास ट्वेल्व, तो डी की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, सिक्स आ गई। डी की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास यहां पर सिक्स मिल गई। अब आपको क्वेश्चन में क्या पूछ रहा था, है ना, कि okay determine the AP. Okay भाई, आपको पहले तो डी की वैल्यू आ गई, तो अगर आपको ये डी की वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में पुट करते हो तो आपको मालूम है कि ए प्लस में टू टाइम्स डी यानी कि सिक्स इक्वल टू आपके पास सिक्सटीन है, तो ए की value A plus twelve equal to sixteen, simplify करके ए की वैल्यू आपको यहां पर फोर मिल जाएगी। तो आपने क्या कर लिया, arithmetic progression का फर्स्ट टर्म निकाल लिया और कॉमन डिफरेंस निकाल लिया। इसका फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस जब आपने दोनों निकाल लिया तो बता सकते हो कि arithmetic progression क्या होगा।
फर्स्ट टर्म इज 4, लिख लो। कॉमन डिफरेंस इज 6, तो नेक्स्ट टर्म क्या होगा? 10, फिर क्या होगा? 16, फिर क्या होगा आपके पास? 22, and so on. 4, 10, 16 and 22, this is your arithmetic progression. ये आपका arithmetic progression निकल करके आ गया। क्लियर है मामला, समझे? तो ये बेसिकली आपको यहां पर प्रोग्रेशन बनता नजर आया, ठीक है। तो इस तरीके की भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लेता है। यहां तक क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन है थोड़ा सा अलग है, डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है, और ये दो चीजों को आपका थोड़ा सा रिलेट करेगा। सबसे पहले तो क्वेश्चन में बोल रहा है कि find the value of the middle most term. ये टर्म, ये जो लैंग्वेज लिखा हुआ है मिडिल मोस्ट टर्म, इसका मतलब थोड़ा सा जिसने समझ लिया उसके लिए क्वेश्चन आसान है। Middle most term, middle most term का मतलब क्या होता है बच्चों? एक सिंपल सी बात कि अगर मैं आपसे बोलूं कि आपके पास सपोज करो 7 नंबर्स गिवन है, है ना, 7 नंबर्स मान लो 1 2 3 4 5 6 7, 7 नंबर्स आपके पास गिवन है। तो 7 नंबर्स में इसमें मिडिल टर्म आप किसको बोलोगे? जो बिल्कुल बीच में आ रहा है, जो बिल्कुल बीच में आ रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो 4, 4 के लेफ्ट में आपके पास 3 नंबर है, 4 के राइट में आपके पास 3 नंबर है, ठीक है। तो ये आपके पास कैसा टर्म है बच्चों? मिडिल मोस्ट टर्म है, ठीक है। ये कैसा टर्म है? मिडिल मोस्ट टर्म, ठीक है। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि मान लो लिखा है 1 2 3 4 5 6 7 8, अब मान लो नंबर ऑफ टर्म्स आपके पास 8 है, तो इस कंडीशन पर मिडिल टर्म क्या होंगे इसके? तो इस कंडीशन पर यहां पर बच्चों दो मिडिल टर्म हम लेंगे। क्या लेंगे? दो मिडिल टर्म, क्योंकि यहां पर दो मिडिल टर्म होंगे, इनके लेफ्ट में 3 टर्म्स है, इनके राइट में 3 टर्म्स है, तो यहां पर 2 मिडिल टर्म्स। तो एक्चुअल में बच्चों जो मिडिल टर्म का कॉन्सेप्ट है वो आपका यही तो है। मिडिल टर्म का कॉन्सेप्ट बोलता है कि अगर आपके पास नंबर ऑफ टर्म्स, ठीक है, नंबर ऑफ टर्म्स सपोज करो आपके पास है n, और n अगर आपके पास मान लो कोई ऑड नंबर है, n अगर आपके पास कोई ऑड नंबर है, तो जो मिडिल टर्म कौन सा होगा? तो इस कंडीशन में मिडिल टर्म आपका होगा n प्लस में 1 बाई टू एथ टर्म, ये आपका मिडिल टर्म होगा। क्लियर है बच्चों? n प्लस में 1 बाई टू एथ टर्म आपका मिडिल टर्म हो जाएगा। ओके, और अगर मैं यहां पर बात करूं कि सपोज करिए कि नंबर ऑफ टर्म्स जो आपके पास है, ठीक है बच्चों, नंबर ऑफ टर्म्स की अगर मैं बात करूं, ये n मान लो इवन है, ये कोई इवन नंबर है, यानी कि कोई एपी कोई प्रोग्रेशन में नंबर ऑफ टर्म जो है वो इवन है, तो इस कंडीशन पर अगर मैं बोलूं कि बच्चों बताइए कि मिडिल टर्म क्या होगा इस कंडीशन पर, तो मिडिल टर्म आपके पास हम क्या बोलेंगे यहां पर, यहां पर 2 मिडिल टर्म होंगे। पहली बात तो कितने टर्म होंगे? 2 मिडिल टर्म होंगे, और दोनों मिडिल टर्म क्या होंगे? पहला टर्म होगा आपके पास n by two th term, ठीक है बच्चों, और दूसरा इसके बाद वाला, मतलब कि एन बाई, एक सेकेंड, मतलब कि इसके बाद वाला मतलब कि क्या हो गया, एन बाई टू के जस्ट बाद में जो आएगा एन बाई टू प्लस में one term, n by two plus में वन टर्म। चलिए ये आपका मामला होता है। ये जो कॉन्सेप्ट है बच्चों ये है आपका मिडिल मोस्ट टर्म का कॉन्सेप्ट। तो मतलब इस, इस क्वेश्चन में हमें कुछ नहीं करना, इस क्वेश्चन में हमें सिर्फ ये देखना है कि ये जो arithmetic progression जो हमें दिया है इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, और नंबर ऑफ टर्म्स के बेसिस पर हम बताएंगे कि भाई मिडिल टर्म इसका कौन सा होगा। अगर नंबर ऑफ टर्म्स इस एपी में ऑड है तो middle term n plus one by two term हो जाएगा, और अगर एपी में नंबर ऑफ टर्म्स इवन है तो मिडिल टर्म इसका n by two term comma n by two plus में वन, यानी कि उसके जस्ट बाद वाला टर्म आपके पास आ जाएगा। क्लियर? तो चलिए ये क्वेश्चन है, अब इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करते हैं तो बच्चों जैसे कि टर्म है माइनस इलेवन माइनस सेवन, उसके बाद आपके पास माइनस में थ्री एस सो ऑन, और ये आपका फोर्टी नाइन तक जा रहा है। ठीक है, हमने सपोज कर लिया कि इस arithmetic progression का जो एनथ टर्म है ये आपका फोर्टी नाइन है। ठीक है, एनथ टर्म। ठीक है, हमें नहीं मालूम ना कि minus eleven minus seven minus three तो कितने टर्म्स इसमें आ रहे हैं, नहीं मालूम ना। हमने सपोज कर लिया कि फोर्टी नाइन है ना, ये जो टर्म है ये एनथ टर्म है, है ना, एनवा एनवा पद यानी कि एनथ टर्म बोल रहे हैं। अब देखना तो मतलब कि ये किसके इक्वल होगा, ए प्लस में एन माइनस वन इंटू में डी के, और यहां से एपी को आप देख करके ए की वैल्यू आपको मिल जाएगी माइनस में इलेवन, और डी की वैल्यू आप देखोगे तो माइनस सेवन, उसमें से प्लस इलेवन करोगे तो आएगा कितना आपके पास प्लस में फोर, तो डी की वैल्यू आपके पास फोर आ गई। तो भाई यहां पर पुट कर देते हैं वैल्यू, तो फोर्टी नाइन इक्वल टू ए की वैल्यू माइनस में इलेवन प्लस में एन माइनस वन इंटू में आपके पास यहां पर फोर पुट कर दिया। सॉल्व करेंगे बच्चों तो forty nine equal to minus eleven plus में आपके पास फोर एन और माइनस में आपके पास यहां पर कितना आया, फोर आ गया। Okay, now you can solve it. तो आपने यहां पर क्या किया, minus eleven minus four minus का फिफ्टीन, तो फोर एन आपने प्लस में फिफ्टीन कर दिया इक्वल टू फोर एन, तो ये बन गया नाइन प्लस फोर सिक्सटीन, तो ये sorry nine plus four fourteen, और ये आपके पास सिक्स बन गया, sixty four equal to four n. तो एन की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, डिवाइड कर दोगे तो यहां पर आ गया आपके पास सिक्सटीन। ठीक है, तो एन की वैल्यू आपके पास सिक्सटीन आ गई। ओके, यानी कि इस arithmetic progression में टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, सिक्सटीन है। तो अगर टोटल नंबर ऑफ टर्म्स अगर इस एपी में सिक्सटीन है तो अब आप मुझे बताइए कि इस एपी में कितने मिडिल टर्म होंगे, क्योंकि ये एक आपका इवन नंबर है। कैसा नंबर है, ये एक आपका इवन नंबर है। तो यानी कि अगर मैं बच्चों यहां पर बात करूं तो इस एपी में आपके टू मिडिल टर्म होंगे। कितने मिडिल टर्म होंगे, टू मिडिल टर्म होंगे। और कौन कौन सा, पहला n by two th term यानी कि सिक्सटी बाई टू एथ टर्म होगा और दूसरा आपके पास 16 बाई टू प्लस में वनथ टर्म। मतलब कि बच्चों साफ है यहां पर 16 का मतलब हो गया एट्थ टर्म, ठीक है बच्चों, और इसका मतलब हो गया आपके पास नाइन्थ टर्म, ठीक है बच्चों। चलिए तो सबसे पहले एट्थ टर्म बताओ क्या आएगा। एट्थ टर्म की अगर मैं बात करूं तो T eight equal to A plus में आपको सेवन टाइम्स डी, तो ए की वैल्यू माइनस में इलेवन और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ठीक है बच्चों। तो ये आपके पास क्या आ गया, ये आपके पास आ गया सेवनटीन। तो पहली बात एट्थ टर्म आपका सेवनटीन हो गया, और अगर आपको नाइन्थ टर्म बोलना है तो सेवनटीन में फोर ऐड करके आपको क्या निकल आएगा, ठीक है, यहां पर फोर ऐड कर दोगे तो ट्वेंटी वन। तो ये आपके पास एट्थ और नाइन्थ टर्म दोनों मिडिल टर्म आपको निकल करके आ गए, ठीक है बच्चों, दोनों मिडिल टर्म आपको यहां पर निकल करके आ गए। क्लियर है मामला? जल्दी से बच्चों बताइए समझ में आया या नहीं आया, है ना। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, आपसे एग्जाम में अगर पॉसिबल होगा तो घुमाने की कोशिश कर सकता है कि आपका थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज टेस्ट कर ले, है ना। अदरवाइज देखो सीबीएसई अगर हम बात करें तो सीबीएसई बहुत ज्यादा चैलेंजिंग क्वेश्चंस नहीं बनाएगा, ठीक है, वो बहुत ही सिंपल टाइप की ही प्रॉब्लम देगा, लेकिन थोड़ा बहुत ऐसी कंडीशन में इसलिए घुमा सकता है क्योंकि ये जो मिडिल टर्म का कॉन्सेप्ट है ना, ये आप पढ़ते हो स्टैटिस्टिक्स में, पढ़ते हो स्टैटिस्टिक्स में, जब आप मीडियन फाइंड करते हैं तो वहां पर वो आपको मिडिल टर्म निकालना बताता है, क्योंकि मीडियन होता क्या है, मिडिल टर्म का मीन होता है, है ना, तो वहां पर आपको सिखाता है। तो वही चीज है कि वो दोनों कॉन्सेप्ट को मिला करके आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ लेगा ताकि वो आपका क्वेश्चन सिंपल है, नॉलेज टेस्ट उसने आपका कर लिया। तो ऐसा मतलब कि अगर आप माइंड को समझने की कोशिश करें तो इस तरह की प्रॉब्लम आपके एग्जाम में आ सकती है, ठीक है। चलिए क्लियर है, बहुत सिंपल क्वेश्चन था और इजीली ऐसे प्रॉब्लम्स को आप सॉल्व कर सकते हैं। पक्का ओके है, कोई डाउट यहां पर? चलो अब नेक्स्ट पे हम मूव करते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मुझे लग रहा है कि इस बार एग्जाम में देखने को आपको मिलेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप इसको नोट कर सकते हैं, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि which term of the AP arithmetic progression का कौन सा term is the first negative term, इस एपी का कौन सा टर्म आपका फर्स्ट निगेटिव टर्म होगा, ये आपसे पूछ रहा है। बच्चों अगर इस क्वेश्चन को अगर आप ध्यान से समझो तो आप एक चीज तो फील कर पा रहे होगे ना कि एपी का फर्स्ट टर्म है 53, सेकंड टर्म है 48, उसके बाद 43। धीरे धीरे ये जो एपी के टर्म्स हैं वो छोटे होते जा रहे हैं, हो रहे हैं, और एक टाइम ऐसा आएगा कि ये जीरो से भी छोटे मतलब कि निगेटिव हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन वो कब होंगे, है ना, वो कौन सा टर्म होगा जो पहला निगेटिव टर्म होगा, है ना। तो हम सपोज कर लेते हैं बच्चों यहां पर, लेट सपोज, ठीक है, क्या सपोज कर लेते हैं कि let suppose Let suppose nth term जो है आपका, nth term is the first negative term, हमने सपोज कर लिया, ठीक है बच्चों, ये आपका क्या है, फर्स्ट निगेटिव टर्म है, ये आपने सपोज कर लिया। बस ये वाला क्वेश्चन देखो, फिर आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट यहां से क्लियर है। आ जाओ, let suppose nth term is the first negative term, ये आपका फर्स्ट निगेटिव टर्म है। Okay, now you can see it कि अगर ये फर्स्ट निगेटिव टर्म है तो इधर पर आप देख करके ए की वैल्यू आप लिख सकते हो 53 और डी की वैल्यू आप देख करके बोल सकते हो माइनस में 5 होगी, कॉमन डिफरेंस माइनस का 5 है, ठीक है। तो निगेटिव टर्म का मतलब क्या होता है, what will be the mean by negative term? आप किसको निगेटिव टर्म बोलते हैं बताइए? जिसके पास निगेटिविटी होती है उसको हम निगेटिव टर्म बोलते हैं, है ना। तो निगेटिव टर्म मतलब कि वो टर्म जो कि आपका लेस देन जीरो हो, पक्का, वो टर्म आपका जो लेस देन जीरो हो उसको हम निगेटिव टर्म बोलते हैं। तो भाई यहां पर अगर आप सोचो कि अगर हम बोल रहे हैं कि फर्स्ट निगेटिव टर्म हमारा एनथ टर्म है, तो मतलब कि हम यहां पर क्या बोल रहे हैं कि जो टी एन है वो आपका लेस देन जीरो हो, टी एन क्या हो, जीरो से छोटा हो। ओके, टी एन क्या हो, जीरो से छोटा। अब सोचो कि टी एन का मतलब क्या, ए प्लस में आपको एन माइनस वन इंटू में जो डी है इसकी वैल्यू लेस देन जीरो हो। ओके, पक्का, टी एन मतलब कि एनथ टर्म ये आपका जीरो से छोटा हो। अब एन क्या होगा वो निकालना है यहां पर। ए की वैल्यू आपने पुट कर दी यहां पर 53, एन एज इट इज रखा, डी की वैल्यू आपने यहां पर रख दी माइनस में 5 लेस देन जीरो। सॉल्व करो यहां पर, तो 53 इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो बनेगा आपका माइनस का 5, सॉरी प्लस का 5, तो ये बन गया आपके पास 58, ओके, और माइनस का 5n greater than less than zero, ये आपके पास बन गया। अब इसको सॉल्व करना है, ठीक है बच्चों। आपके पास क्या बन गया बच्चों, 58 माइनस में आपका 5n, ये क्या है बच्चों आपका लेस देन जीरो है, ये आपका लेस देन जीरो है। 58 माइनस का 5n क्या है बच्चों आपका लेस देन जीरो, जीरो से आपका छोटा है। अब सोचिए बताइए यहां पर कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे। इसको हम बोलते हैं इनइक्वलिटी, यहां पर इक्वल नहीं इनइक्वलिटी है। हम क्या करेंगे, माइनस के 5n को हम क्या लेके जाएंगे राइट साइड पर, ठीक है, तो बन गया 58 लेस देन आपका 5n। मैंने क्या किया, माइनस के 5n को राइट साइड ले गए, तो ये पॉजिटिव साइन बनकर के यहां पर आ गया, ठीक है। फिर हमने क्या किया, n के प्रोडक्ट में 5 है तो 5 को डिवाइड में ले आए, तो बन गया 58 अपॉन में आपका 5, ठीक है। जब पॉजिटिव नंबर से डिवाइड करते हैं तो साइन बिल्कुल भी चेंज नहीं होता, अगर निगेटिव नंबर से डिवाइड करते हैं तो साइन चेंज हो जाता। तो 58 अपॉन में 5 ग्रेटर देन n। अब बताओ 58 अपॉन में 5 क्या बनेगा, ये बन गया आपके पास 11 और 11 पॉइंट आपका सिक्स, इलेवन पॉइंट सिक्स। अच्छा बताइए इलेवन पॉइंट सिक्स, एन की वैल्यू इलेवन पॉइंट सिक्स से बड़ी होगी। एन क्या है? एन है आपका टर्म, एन है आपका एनथ टर्म, और जो टर्म हम लेते हैं वो क्या होता है? नेचुरल नंबर होता है, वन टू थ्री फोर फाइव, यानी कि इलेवन पॉइंट सिक्स से बड़ा पहला नेचुरल नंबर क्या होगा? इलेवन पॉइंट सिक्स से बड़ा पहला नेचुरल नंबर क्या? मतलब कि एन की वैल्यू आपके पास क्या हो जाएगी बच्चों? ट्वेल्व, यानी कि ट्वेल्थ टर्म जो होगा आपका वो पहला निगेटिव टर्म होगा। इलेवन पॉइंट सिक्स तो कोई टर्म नहीं हुआ ना। बोलेंगे ये बताओ कि आप ये बताओ कि इस arithmetic progression का इलेवन पॉइंट सिक्स टर्म क्या है, तो आप बोलोगे ये क्या बात कर रहे हो, टर्म तो हमेशा नेचुरल नंबर है ना, कि फर्स्ट टर्म बताओ, सेकंड टर्म बताओ, थर्ड टर्म बताओ, ये तो नहीं है कि बताओ स्क्वायर रूट फाइव टर्म क्या होगा, ऐसा तो नहीं बोलोगे। तो मतलब कि इलेवन पॉइंट सिक्स से बड़ा नेचुरल नंबर आपके पास क्या? ट्वेल्व। तो एन की वैल्यू आपके पास यहां पर कितनी आ गई बच्चों? ट्वेल्व हमको यहां से निकल करके आ गई। क्लियर हुआ फंडा कि नहीं क्लियर हुआ? ठीक है बच्चों, एन की वैल्यू आपको यहां से ट्वेल्व निकल करके आ गई। ओके, तो ये बेसिकली बच्चों आपका कंप्लीट होता है। आगे समझ में, ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। ठीक है, अब कहानी अगर हम बात करें तो I think अब ये लेक्चर को ज्यादा लंबा नहीं लेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के हमने कवर कर लिए हैं। ठीक है, अब इसके बाद ये कुछ क्वेश्चन है जिसको आप होमवर्क के फॉर्म पर ट्राई करना, सॉल्व जरूर से करना। ठीक है, ये सब मैं आपको, आपको अगले नेक्स्ट लेक्चर में करवा दूंगा। ठीक है, चलिए ओके भाई, तो अब इसके बाद आगे के लेक्चर में हम sum to first n terms of an AP, AP के एन टर्म्स के सम के बारे में पढ़ेंगे और उससे रिलेटेड एक आपके जो, अ, जर्मन मैथमेटिशियन थे कार्ल फ्रेडरिच गॉस, इनसे रिलेटेड एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। ठीक है, उसके बारे में हम आपका आगे पर पढ़ेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ये आपको जानना भी जरूरी है। ठीक है, फिर इस पर बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है, तो इस तरीके से आपका चलेगा। आज के इस लेक्चर का होमवर्क है बच्चों आपके पास ये, इन क्वेश्चंस को आप सॉल्व करिएगा और यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में जब क्लास आपकी खत्म हो रही है इसके बाद कमेंट सेक्शन में सॉल्व करने के बाद इन क्वेश्चंस के आप आंसर कमेंट बॉक्स में बिल्कुल भी लिखना ना भूलें। ठीक है बच्चों, चलिए, और नेक्स्ट क्लास में हम सम टू एन टर्म्स और इस पर बेस्ड जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं वो हम आपका डिस्कस करेंगे। तो मिलेंगे बच्चों अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।